शिव अप्तरण, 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 शिव अप्तरण सनातन धर में मानो सेवा को सरुपरिमाना गया मानो सेवा, इश्वर की सेवा के समान है ऐसे ही नेस्वार्त भाव से समाज की सेवा में लगा है दिव्व प्रेम सेवा मिशन एक आध्यात्मिक प्रेरित स्वेचिक सेवा संगठन है जो पिछले 25 वर्षों से मानों सशक्तिकरण और सामुदाईक पुनरोधार के लिए कारेरत है कोई जरूरत मंद हो या गरीब के लिए चिकित साविवस्था, शिक्षा स्वावलंबन हो या कोशल विकास या फिर पर्यावरन संरक्षन इन सभी क्षेत्रों में निरंतर कल्यानकारी कारे कर रहा है दिव्व प्रेम सेवा मिशन इसी कड़ी में सेवा साधना के 25 वर्ष में दिव्व प्रेम सेवा मिशन द्वारा, एक वर्षिय शिव अवतरन, शिव ज्यान से जीव सेवा यग्य कारेक्रिम के तहट, सवा करोण पार्थिव शिवलिंग पूजन अनुस्थान का आयोजन, सेवा कुंज, दिव्व प्रे इसको इसका समापन होगा, मानवता की पुजारी, डॉक्टर आशिश गौतम भहिया द्वारा लिया गया शिव अवतरन का संकल अकलपनी है, भाक्ती ही एक साधन है, जिससे इश को प्राप्त कर जीवन के मूल उद्देश की पूर्ति की जा सकती है, और इश वर्दना करनी का सवभाग दिव्विप्रेम सेवा मिशन में मिल जाए, तो पूर्ण की क्या कहने, इस न्यास में चल रही एक वर्ष्टी सवाकरोड पार्थिव शिवलिंग पूजन अनुष्ठान के अंतरगत, प्रातहकाल की बेला में, भाक्तों ने श्रद्धे आशिश भहिया जी के निर्देशन में योग और ध्यान किया, इसके बाद सवाकरोड पार्थिव शिवलिंग पूजन हेत, महादेव की बंदना की गई, मंत्रो चार के साथ 12 जिवत्र लिंगों और दिविश्वर महादेव की आराधना की गई, विधिपुर्वक रुद्राव शीक किया गया, श शिवल अब्दरना, शिवल अब्दरना, शिवल अब्दरना जिसकी इस्थिति विकार रहत है विज्टेंद्रिया जिनकी इंद्रियां भली भाती जीती हुई है समलोश्टाश्म कांचनह जिसके लिए मिट्टी पत्थर सुवर्ण एक समान है योगी वहयोगी युक्तह युक्त अर्थात भगवत प्राप्त है इती उच्यते ऐसा कहा जाता है लगातार जो चर्चाएं कर रहे हैं योगारूर होने की भगवत प्राप्ति की लक्षण की स्वभाव की वो कैसा है इसका आंकलन दुनिया का कोई व्यक्ति कर नहीं सकता अपने अलावा तो जो ये आपका शब्द आया है विज्ञान होता है कि विज्ञान यानि बाहवस्तूं का ग्यान करना जानकारी करना कुटूहल न्यूटन कुछ कहता है कुछ साल बार आइंस्टीन कुछ कहते हैं बाद गिर जाती है जिसकी जीवन में कुटूहल मने बाहर की जानकारी प्राप्त करने का जो सिस्टम है तंत्र है उसको विज्ञान इसलिए जो व्यक्ति जितना ज़्यादा मेचियोर होता है समझदार होता जाता है प्रावड होता जाता है उसके कुटूहल खतम हो जाते हैं यानि जो विज्ञान से यानि कुटूहल से भागने से तोडने से जानकारी जुटाने से पचासों किताबें पढ़ने से और ग्यान यानि जो अपने बारे में जानकारी प्राप्त करना और अपने बारे में क्या करोगे ग्याना कितनी जानकारी करोगे यही ना इस थूल शरीर है तो हम उसको कर्म खेत क्रिया खेतृ उसका है शुक्ष्मा सरीर है उसका विचार शरीर है चिंतन शरीर है कारण शरीर है तो समाधी शरीर है तीनों ये पैदा हुए हैं, प्रकति से तीनों का अंत भी होना है, तीनों का होना अंत, हमारी विचार का भी, क्रिया का भी, समाधी का भी, स्थूल सरीर का भी, सूख्ष्म का भी, और हमारे कारण शरीर का भी, तीनों मिठना है तीनों अनित्य है तीनों अनित्य है आत्मा नित्य है परमात्मा नित्य है तो इनकी इससे संतुष्टी कैसे हो सकती है नहीं हो सकती ना जो जी अनित्य है जिसका आधी और अंत्य है शुरू भी होता है अंत क्रिया शुरू होती है अंत होता है विचार शुरू होता है अंत होता है समाधी शुरू होती है अंत होती है कारण इस्थूल शरीर पैदा होगा जाएगा विचार शरीर पैदा होगा जाएगा कारण शरीर पैदा होगा जाएगा इसलिए तीनों अनित्ता का बोध होने लगे ज्ञान का और विज्ञान का ज्ञान ये है विज्ञान ये है जो इन ज्ञान विज्ञान से तरप तो हो गया है शान तो हो गया है शम हो गया है योग के आसन पर बैठ गया है विशे क्लियर हो रहा है ना ज्ञान और विज्ञान का एक विज्ञान यानि पाहर की जानकारी जुटाना कुटूहल बस फिर अगला श्रब्द आता है कूटस्थ कूटस्तम गाओं के लोग हैं जल्दी समझ जाएंगे अपने हां गाओं में लुहार काम करता है तो एक लोहे का आधार उसके पास होता है गुटका जैसा अहरन कहते हैं उसको अहरन उस पर वह लोहे की चीज़ों मझे से अपने चेम्टे से पकड़ के गलाता है और पर सब्स होता है जो अपने गाओं में स्वर्नकार होते हैं देखा होगा सोने कच उसका भी छोटा सा लोहे की नहाई होती है अहरन उस पर सोना गलाना रखना और छोटे-छोटे अवजारों से ठोक पीट के उसमें आपके लिए हार बनाता है आभूशन बनाता है कि इसलिए जो लेकिन कितने आभूशन बन जाते हैं कितने लोहे की सामगरी कितने प्रकार की बन जाते लेकिन कूटस्त नहीं आहरन जियों काते हो रहता है न निर्विकार है उसके उपर सब कुछ चलता है छेनी हथवड़ा घन छोटे-छोटे आउजार सब चलाये जाते हैं लिए निहाई स्थिर रहती है निर्विकार रहती है अपरिवर्तनी रहती है उसमें कोई चेंज नहीं होता कितना भी कुटो कितना भी ठोको कितना भी पीटो हां उसके द्वारा हार मनता है आभूशन बनते हैं अंगूठी बनेगी बहुत प्रकार की उससे जितने प्रकार के लो सब चीजते मिरमार कर देता है आधार क्या है नेहाई निर्विकार है उसमें कोई विकार नहीं आता परिवर्टन नहीं होता कि एसा योग कूटस्त बाहर की किसी हलचल का कई बार में ने दिया है बाहर लेहरें आती जाती है से लखिश को गुलाम नहीं है इंद्रियों का मालिक है इंद्रियों में शक्ति है और है जरूरी है उनकी शक्ति और उर्जा हमाई लिए लेकिन वही जैसे आपके पैर है शक्ति है उर्जा है विकलांग हो जब कुछ कर नहीं सकते पैर नहीं है अब यहीं पैर वेश्याले भी ले जा सकते हैं मदिराले भी ले जा सकते हैं चोरी करने ले जा सकते हैं हिंसा करने ले जा सकते हैं अपराद करने ले जा सकते हैं और यहीं पैर आपको मंदिर ले जा सकते हैं तीर्थ में ले जा सकते हैं सेवा की ओर ले जा सकते हैं साधना की ओर ले जा सकते हैं मंदिर की ओर ले जा सकते है गंगा जी क्यों ले जा सकते हैं ये इतने प्रकार के आपके काम के हैं लेकिन इसका मालिक कौन है मालिक अगर ठीक नहीं है मालिक अगर निगेटिव है मालिक अगर नकारात्मक्ता से भरा है हिंसा से भरा है क्रोध से भरा है घ्रना से भरा है किसी को भी चोट देना चाहता है, शोशन करना चाहता है, तो ये मालिक वही कराएगा, इसलिए इंद्रियों को इंद्रियों का विजेता है, इंद्रियों को अपने अनुसार चलाता है, और याद रखिए, जिसने भी इंद्रियों को अपने अनुसार चलाया, भौतिक जगत म में भी इंद्रियां जादा दिन काम करें यूज की 60 साल 70 साल के उम्र में दाथ नहीं तूटता इंद्रियों के नाते 40 साल में दाथ गिर जाता है 60-70 साल में भी आँख काम कर रही, पड़ लिक रहा है 40 साल में भी आँख खराब हो जाती है लीवर किड्नी जो आंत्रिक अपने जो शरीर की हिस्से है जीवा के नाते हम खराब कर लेते हैं ये तो प्रत्यक्ष है ना जब प्रत्यक्ष इतनी ताकत दिख रही है सामने आपको प्रत्यक्ष तो आप प्रत्यक्ष कितना होगा आगे कहते हैं कि सम लोश्टाश्म कांजना यानि मिट्टी पत्थर और सूना अब याद रहा को तीनों प्रकति से आए हैं तीनों तीनों की जरूरत है ठीक है कीमत उसकी है ठीक है ये भी तीनों प्रकति से आए हैं इसका भी आदियंत है ये भी अनित है सोना भी मिट्टी भी पत्थर भी तो मिट्टी पत्थर सोना के प्रति समत्त भाव आ जाएं समत्त कि मेरी अंतहयात्रा में मेरी आध्यात्मिक उन्नत में मेरी साधना में इनकी कोई जरूरत है क्या इनकी उप्योगिता कोई है क्या इनको मैं जादा सोना संग्रे करूं उप्योगिता है क्या बड़ी मिट्टी यानि जमीन खरीड डालूं उप्योगिता है क्या बड़े बड़े पत्थर पहार्स और हीरे जवाहरा तिखट्टा कर लूं कोई उप्योगिता है क्या इसलिए इसके परिसमत्तो का भाव, मिट्टी आ गई तो दुखी है, सोना आ गया तो उत्साए में, हर्ष में आ गई, कूदने लगे मेरे पास बांच किलो सोना है पत्थर के अंबार लग गयरे मेरे पास इस प्रकार की स्टोन'S का कलेक्शन है इनके प्रति समत्तों का भाव रामकर्ण परमन से देव का यहां लगा होगा चितर कहीं स्वामी विवेकानंद के गुरुन ने अभ्यास किया टका माटी माटी टका यानि बंगला में पैसे को जो सिक्के होते हैं सोने के उसको टका कहते हैं टका मिट्टी टका माटी माटी टका हाथ में लेके खेलते रहे खेलते रहे और सब एक सब गंगाजी में फेट दिया इस प्रकार का भाव पैदा हो जाए अंतर न लगे टका माटी माटी टका में है अच्छी बात नहीं है और अच्छी बात है इस प्रकार से जो व्यक्ति सब बातों में समान देखता है जिसका अंतह करन शुद्ध हो गया है इन चीजों से यानि ग्यान विज्ञान के चकर से उपर उठ गया है त्रप्त हो गया है अंतह ग्यान बाह ग्यान यानि दोनों को प्राप्ट करने के चकर में जो नहीं है कूटस्थ यानि जिस कूटस्थ के भाव में है निर्विकार है निहाई जैसा है अहरन है कोई उसमें चैंज नहीं है, उसके द्वारा रचनाएं हो सकती हैं, रचना का आधार हो सकता है, साहितकार, संगीतकार, कलाकार, लेखक, वेज्यानिक, प्रोफेसर है, राजनेता है, प्रसार, उसके ऊपर सब कुछ खड़ा होगा, होना चाहिए, लेकिन खुद निर्विकार है, इस्तिर है, शांत है और इंद्रियों को अपने अनुसार चलाता है, गुलाम नहीं है, अपने अनुसार सोता जाकता है, अपने अनुसार लोगों से व्यवार करता है, अपने अनुसार भोजन करता है अपने अनुसार साधना करता है अपने अनुसार गूमने फिरने जाता है अपने अनुसार देखता है अपने अनुसार बोलता है अपने अनुसार सुनता है अपने अनुसार अन्ता और बाह सभी प्रकार की इंद्रियों का उपयोग करता है और मिट्टी पत्थर सोने में समत्व भाव संभाव से देखते वे ना अंदर सिद्धी का भाव ना हर्स का भाव ना द्वेश का भाव और महत्वपून बात है जो व्यक्ति कर्म योगी होता है कर्म करता है कर्म के प्रति उद्धत है और साउधानी बरतना है हम सब आप सब कर्म योगी हैं हम सब कर्म शेत्र में इसलिए कर्म शेत्र में जल्दी राग द्वेश पनपता है सफलता का भाव जल्दी आता है उसमें प्रोध भी आता है छोब भी आता है सुख धुक्का तुरंत भावा था इसलिए निर्विकार जिसके पास इन गुणों का आधार है आसन है जितना है जितनी मात्रा में हैं समझी हम उतनी योगा रूड है आत्मा आत्मा दर्शन के पास है परमात्मा का दर्शन के पास है हम इस प्रकार का आकलन हम सब अपना खुद करें यही निवेदन साइकाल में रुद्राक्ष व्रिक्ष के सम्मुख महादेव की मंगलार्पि की गई विव्विप्रेम सेवा मिशन द्वारसंचालित सेवा के विविद प्रकल्प चिकित साले, विद्याले, छात्रावास, पर्यावरन सन्रक्षन, हरितम संबर्धन, गंगा स्वच्छता, ग्रामिर शेत्रों को प्रेरणा देने का प्रयास, नव्यूकों के माध्यम से सेवा कुंज परिसर, गंगा भोगपूर तल्ला, पोड़ी गड़वाल से संचालित हो रहा है सेवा मिशन के इस पुनीत प्रकल्प में सहयोग देकर आप भी पुनी के भागी बने संस्था का बैंक अकाउंट है सेवा मिशन न्यास शाखा हरिद्वार उत्तराखंड ICIC बैंक अकाउंट नमबर 02390-10000-105 IFSC कोड ICIC 0000239 सेवा मिशन को दी जाने वाली राशी आयकर अधिनियम की धारा 80G के तहत आयकर मुक्त होगी दिव प्रेम सेवा मिशन शिव ज्यान से जीव सेवा यग्य एक वर्षिय अनुस्थान सवा करोर पार्थिव शिवलिंग पूजन से जुडे संपर्क सूत्र 94129-17497 92196-69687 WhatsApp नमबर 9713-283333 Email ID Contact at www.shiv-avataran.org Website www.shiv-avataran.org दिव प्रेम सेवा मिशन की कल्यान कारी सेवा कारियों से जोडने के लिए संपर्क करें संपर्क सूत्र 921-959-5552 88650-46734 WhatsApp नमबर 921-959-5552 Email ID www.divvapraim03-gmail.com Website www.divvapraim.co.in प्रेम झाल